दोस्तों हमारे समाज के नेता श्री कौशल किशोर जी ने यह ठान लिया है कि पूरे देश में वो नशा मुक्ति अभियान चलाएंगे। देश के सभी युवाओं को जो कि नशे का शिकार होते जा रहे हैं, उन सभी की जिंदगी से नशे को दूर भगाएंगे और उनके परिवार में फिर से खुशहाली लाएंगे। दोस्तों यह बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। यह वीडियो नशा मुक्ति अभियान से जुड़ी वीडियो है। हमारे देश के एक माननीय सांसद श्री कौशल किशोर जी द्वारा चलाए जा रहे नशा मुक्ति अभियान से रिलेटेड वीडियो है। दोस्तों जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं, नशा हमारे समाज को, हमारे परिवार को बर्बाद कर देती है। इसीलिए यह वीडियो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं, ताकि आप भी अपने दोस्तों, परिवारों या फिर आपके जान पहचान में जितने भी व्यक्ति हैं, हमारे समाज के जो भी युवा हैं जो नशा करते हैं, उन सभी को नशे के प्रति जागरूक करना है, उन सभी को नशे से दूर करना है, ताकि हमारा समाज फिर से खुशहाल समाज बन सके। दोस्तों आप जब भी देखे होंगे कोई व्यक्ति अगर नशा करता है, नशा करके वह रोड पे पड़ा होता है या फिर अपने परिवार में, मोहल्ले में या फिर कहीं भी लड़ाई झगड़ा करता है, तो उस व्यक्ति को इंसान गाली दे के चला जाता है, उसके परिवार को गाली सुननी पड़ती है। यहाँ तक कि बहुत से केसों में देखा गया है पूरे समाज को भी गाली दी जाती है। इसलिए हमें अपने समाज के सभी युवाओं को नशे से दूर करना है और समाज के सभी व्यक्तियों को जागरूक करना है कि वो नशे से दूर रहें, ताकि हमारा समाज फिर से खुशहाल समाज बन सके। दोस्तों इसी के साथ हम लोग आज इस वीडियो में शपथ लेंगे। आप मेरे साथ बोलिएगा, मैं शपथ लेता हूँ कि मैं किसी भी प्रकार का नशा ना करता था, ना करता हूँ और ना भविष्य में कभी करूँगा। साथ ही अपने विद्यालय के मित्र, मोहल्ले के साथी, परिवार के सदस्य एवं समाज के स्वजनों, साथियों को इससे दूर रखूंगा, ताकि नशा मुक्त समाज के निर्माण का सच्चा सेवक बन सकूं और अपने समाज से, अपने समाज के युवाओं से नशे जैसी घातक बीमारी को जड़ से निकाल कर फेंक सकूं, इसको दूर भगा सकूं। नशा मुक्ति हमारे समाज की युवा पीढ़ी, हमारे समाज की सुरक्षा, स्वास्थ्य और समृद्धि के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। नशे की लत न केवल एक व्यक्ति को प्रभावित करती है, बल्कि उसके समाज, उसके देश और उसके परिवार को भी गंभीर परिणाम भुगतने पड़ते हैं। नशा एक ऐसी समस्या है जिससे हमारा समाज जूझ रहा है और हमें इस पर बहुत ही गहन चिंतन करने की आवश्यकता है। नशीले पदार्थों के सेवन से हमारे स्वास्थ्य पर गंभीर प्रभाव पड़ते हैं। वे हमारे शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक रूप से हमें कमजोर बना देते हैं। नशा हमारे जीवन के सभी क्षेत्र पर नकारात्मक प्रभाव भी डालता है, जैसे कि हमारे संबंधों पर, हमारे परिवार पर, हमारे करियर पर कि हम क्या बनना चाहते हैं, हमारे सामाजिक समूह पर, जैसे कि हम लोग किसी गुट में रहते हैं, चार लोग इकट्ठा होकर उसमें दारूबाजी करते हैं, उसके बाद आपस में ही गाली गलौज चालू कर देते हैं, लड़ाई झगड़ा चालू कर देते हैं। इन सभी चीज़ों को हमें अपने समाज से दूर भगाना है। हमारी जिम्मेदारी है कि हम नशे के खिलाफ लड़ें और नशे से प्रभावित व्यक्तियों की मदद करें। हमें स्वयं को, अपने साथियों को जागरूक करना होगा कि नशा केवल नुकसान पहुंचाता है। दोस्तों, हम सभी की जिम्मेदारी है कि हमें नशे के खिलाफ लड़ना होगा, हम सभी को एक साथ लड़ना होगा। हम सभी लोगों को अपने समाज के युवाओं को नशे से दूर रखना होगा। जो भी हमारे समाज का कोई भी व्यक्ति आपके जान पहचान में हो जो नशा करता हो, उसे हमें नशे के प्रति जागरूक करना होगा कि नशा करने से क्या क्या उसको परिणाम भोगने पड़ सकते हैं और नशे से हमारे समाज पर क्या क्या दुष्प्रभाव पड़ सकता है। नशे से हमारे समाज की गरिमा जाती है। आप समझ सकते हैं इससे हमारे समाज पर कितना गहरा प्रभाव पड़ता है। हमारी जिम्मेदारी है कि हम नशे के खिलाफ लड़ें और नशे से प्रभावित व्यक्तियों की मदद करें। हमें स्वयं को, अपने साथियों को जागरूक करना होगा ताकि कोई भी व्यक्ति अगर नशा करता हो तो वो नशे को छोड़ दे। इस अभियान के लिए हमें एकजुट होकर काम करना होगा। हमें नशे की लत के खिलाफ जागरूकता बढ़ानी होगी और शिक्षा के माध्यम से युवाओं को सक्षम बनाने की आवश्यकता है। हमें नशे से प्रभावित व्यक्तियों को संबोधित करना होगा, उसे प्रेरित करना होगा, उसको हर तरह की सहायता प्रदान करनी होगी, उसका समर्थन करना होगा और उन्हें संबंधित संगठन और मानव सेवा संगठन के साथ जोड़ना होगा। आज मैं आपसे अपील करता हूं कि हम सभी को एक साथ आगे बढ़ना होगा और अपने समाज को नशा मुक्त करना होगा। इस नशे मुक्ति अभियान में हम सभी को बढ़ चढ़कर भाग लेना होगा। हम सभी को अपने समाज से नशे जैसी घातक बीमारी को दूर भगाना होगा। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आती है, आप भी हमारे माननीय सांसद श्री कौशल किशोर जी के नशा मुक्ति अभियान से जुड़ना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि क्या हमें नशा करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए और हमें अपने समाज के युवाओं को नशे से दूर रखने के लिए क्या क्या कदम उठाने चाहिए, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय पासी समाज।